गाईज आप सभी का हमारे इस यूटूब चैनल में स्वागत है और गाईज आज के इस वीडियो में आप सभी को मैं बताने वाला हूँ कि अगर आपके फोर्ण में इस्टाग्राम के एपलिकेशन में इस तरीकी से प्रॉब्लम आता है यहाँ पे इस तरीकी से लिखा हुआ सो करता है could not upload try again तो यहाँ पे दोस्तों जब भी आप यहाँ पे इस्टाग्राम एपलिकेशन में कोई भी वीडियो अपलूट करते हैं या तो फिर कोई भी इस्टोरी वगेरे डालते हैं तो आपको यह प्रॉब्लम सो करता है तो आज के इस वीडियो में मैं आपको इसका solution बताने वाला हूँ कि कैसे आप जो है इस problem को solve कर सकते हैं तो guys आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा end तक watch करें और अभी तक आपने इस वीडियो को like नहीं किया है तो like कर दीजिए और हमारे channel को subscribe भी कर लिजिए so guys चलिए video start करते हैं मैं आपको बताता हूँ तो आपको इस problem को solve करने के लिए दोस्तो सबसे पहले मैं आपको यह पताता हूँ कि यह problem आपके phone में क्यों आता है तो हो सकता है guys यह problem आपके phone में network ना होने के कारण आता होए तो आप जो है सबसे पहले अपने phone का network चेक कर लिजिए अगर आपके phone में network सही है तो दोस्तो अब आपको क्या करना है फिर भी यह problem आ रहा है network के सही होने के बाद भी तो अब आपको जाना है अपने phone के settings में और settings में आने के बाद यहाँ पर आपको application का option देखने को मिलेगा तो यहाँ पर आपको click करना है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको second number पर पर manage apps करके एक option सो करेगा तो यहाँ पर आपको click करना है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको click करने के बाद यहाँ पर search bar का option देखने को मिलेगा तो यहाँ पर आपको search bar पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको Instagram लिखके आपको search कर देना है उसके बाद दोस्तों यह जो application है वो आ जाएगा तो यहाँ पर आपको इसको open कर लेना है open करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको storage का क्लिक करने है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्लिक करने के बाद आपको फाइल एंड मेडिया का ओप्सन देखने को मिलेगा तो यहाँ पर आपको इसका परमिसन देने है तो इसका परमिसन देने के बाद दोस्तों आपके फोन के गैलेरी से जो भी वीडियो आप यहां पे अपलोट करेंगे या तो फिर स्टोरी डालेंगे तो जो है वो डला जाएगा तो इसी तरीके से दोस्तों आप जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं और गाईज यह जो प्रॉब्लम है वो 100% आपके फोन से सॉल्व हो जाएगी तो अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजिए